बात आठ मार्च उन्नीस सौ अठहत्तर की है। उस दिन को सभी सेवादार अत्यंत भाग्यशाली मान रहे थे, क्योंकि उस दिन पूज्य कुल मालिक परमपिता शाह सतनाम सिंह जी महाराज का मुंबई से दरबार dera sacha sauda वापस आने का पक्का समाचार प्राप्त हो गया था। शहंशाहों के शहंशाह पूज्य परमपिता जी हर हालत में दरबार में कल पहुंच जाएंगे, इस बात का समाचार मिला था। उस खुशी का लिखकर या बोलकर वर्णन नहीं किया जा सकता। वह खुशी जिन्होंने उस समय देखी या प्राप्त की, ये वही जानते हैं। अज दिन वडभागी आया ए, अस सतगुर दर्शन पाया ए, खुशियां दा चंद चढ़िया जी। पंद्रह फरवरी को पूज्य गुरु जी मुंबई के लिए रवाना हुए और आठ मार्च को फिर से सतगुरु जी वापस आ रहे थे। प्यारे दाता जी के इंतजार में सभी सेवादार टकटकी लगाए बैठे थे। बताया गया कि पूज्य गुरु जी कल यानी नौ तारीख को बारह बजे तक आ जाएंगे। प्यारे दाता जी आ गए तो खुशियों की दौलत मिल गई, बाकी पीछे कुछ भी न रहा। आप मिल गए ता मिल गई खुदाई जी, हथ जोड़ आखां पावी ना जुदाई जी, मर जावांगी जे अख में तो फेरी, दुआ ना कोई होर मंगदी, दुआ ना कोई होर मंगदी। सभी सतब्रह्मचारियों को उस दिन की रात गुजारनी अत्यंत मुश्किल लग रही थी। एक एक घंटा गिन गिन कर रात्रि के नौ बज गए, फिर बारह बजे। इसी तरह मिनट मिनट गिनते सारी रात गुजर गई। सभी सेवादार सतब्रह्मचारी अपने प्यारे प्रीतम जी के दर्शन दीदार के लिए अत्यंत इच्छा लिए हुए थे। नौ मार्च उन्नीस सौ अठहत्तर उस दिन सभी सेवादार व सतब्रह्मचारी शहर की साध संगत के चेहरों पर शहंशाह परमपिता जी के मुंबई से वापस आने की खुशी में पूरी रौनक थी। समस्त साध संगत दोपहर के बारह बजे से मेन गेट के बाहर सड़क पर पूज्य गुरु जी के इंतजार में आंखें बिछाई बैठी थी। सभी सेवादार भी पूज्य गुरु जी की एक झलक देखने के लिए उतावले हुए जा रहे थे। इसी तरह से इंतजार में बैठे बैठे शाम हो गई। दूर से जो भी गाड़ी साध संगत को आती हुई नजर आती तो उधर साध संगत भाग लेती। शायद परमपिता जी की जीप आ रही हो, मगर वह तो किसी और की ही होती। इस प्रकार करते करते रात के सवा आठ बज गए। मजलिस का समय हो गया। सतब्रह्मचारी हरि सिंह नलवा सारी साध संगत को कहने लगे, भाई सभी चलकर मजलिस में बैठो, जब परमपिता जी आएंगे तो सभी को अपने आप पता चल जाएगा। अंदर तेरावास में जाने के लिए किसी का दिल नहीं करता था, लेकिन भाई जी के कहने से सभी धीरे धीरे जाकर अंदर मजलिस में बैठ गए। कुछ सेवादार गेट के पास वाले बरामदे में बैठे बार बार घड़ी की तरफ देख रहे थे। इंतजार की घड़ियां लंबी होती जा रही थी, इसलिए किसी को भी चैन नहीं था। सभी को दर्शन दीदार करने की जल्दबाजी लगी हुई थी। आखिर वह शुभ घड़ी आ गई।
देखते ही देखते परम पिताजी की गाड़ी अंदर दरवाजे में आई। जैसे ही गाड़ी ने दरबार में प्रवेश किया, चारों तरफ खुशियों का आलम छा गया। सभी सतब्रह्मचारी व साध संगत एक दूसरे से आगे भागने लगे। पूज्य शहंशाह परमपिता जी गाड़ी से उतरकर तेरावास के हाल कमरे में लगी अपनी शाही कुर्सी पर जाकर विराजमान हुए। उस समय साध संगत की खुशी का और शहंशाह जी के नूरी जलाल का वर्णन करना असंभव नजर आ रहा था। परम पिताजी ने लाल रंग का परना, सफेद कमीज और बिस्कुटी रंग की चादर पहनी हुई थी। पवित्र चरण कमलों में काली जूती बहुत ही सुंदर लग रही थी। कि सिफत प्यारे सतगुरु जी दी गावां मैं, कुज्जे विच समुंदर नूं पावां मैं। परम पिताजी बहुत ही प्रेम से सारी साध संगत से पूछने लगे, बेटा आप सबका दिल लग गया था? हमारा दिल तो वहां पर बिल्कुल नहीं लगा। लोग तो दिल्ली मुंबई आदि को बड़ी खुशी से देखने के लिए जाते हैं, परंतु हमारा दिल तो कोई भी चीज़ देखने को नहीं किया। हमारे से तो वहाँ की संगत प्रेम भी बहुत करती थी। कई डॉक्टर, नर्सें और सिपाही तो तो जब हम वहाँ से आने लगे तो रोने लग गए तथा सारा अस्पताल ही उदास हो गया। अर्थात वहाँ के सभी मरीज, उनके वारिस तथा अस्पताल का स्टाफ सभी उदास हो गए। एक लड़की तो बेचारी रोती हुई दौड़ी दौड़ी आई, बोली, गुरुजी मेरी माता को आशीर्वाद देकर जाओ कि वह ठीक हो जाए। कई और भी मरीज परम पिताजी का दीदार करने के लिए आए और साथ में प्रसाद भी लाए। वहां पर कई नर्सें जिनके नाम थे जिनी, मीरी, मीकअप तथा शोभा आदि, उन्होंने परम पिताजी की हार्दिक लगन और अत्यंत प्रेम के साथ सेवा की। वे जब भी वार्ड में चक्कर लगाने आती तो परम पिताजी को अत्यंत श्रद्धा भाव से धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा का नारा बोलती और बहुत ही मीठे शब्द बोलकर दवाई आदि के बारे में बताकर जाती। जिस वार्ड में परम पिताजी विराजमान थे वह चौदह नंबर वार्ड था। उसमें तो हर समय पूरी भीड़ लगी रहती। वहां पर जो भी मरीज दाखिल थे वे अपने अपने परिवारजनों को साथ लेकर शहंशाह जी के दर्शन करने आते और प्रसाद लेकर जाते। उन्हें जो भी रिश्तेदार संबंधी मिलने के लिए आता उन सभी को वे बताते कि हम गुरु जी के दर्शन करके और प्रसाद लेकर आए हैं। फिर वे मरीजों को मिलने वाले लोग भी परम पिताजी के दर्शनों के लिए आते और प्रसाद लेकर जाते। परम पिताजी ने वहां मुंबई से आते समय सभी नर्सों व डॉक्टरों को जो शहंशाह जी की सेवा करते थे अपने पास बुलाकर एक एक चांदी की अंगूठी दी और फरमाया, बेटा जब भी तुम अपने हाथ की अंगूठी को देखोगे तो आपको तत्काल याद आएगा कि यह अंगूठी कहाँ से आई और किसने दी है, तो इससे आपका सुमिरन बन जाएगा। वे नर्सें अरदास करने लगीं, गुरुजी आप हमें भी अपने साथ ले चलो, हम भी आप जी का dera देख कर आएंगी। परम पिताजी कहने लगे, बेटा जब आपको अस्पताल की छुट्टियां हों तब आप उधर का चक्कर लगा लेना। उनका कोई पुरवला कर्म उदय हो गया था।
जिसके कारण उन्हें शहंशाह जी की सेवा करने का शुभ अवसर प्राप्त हुआ, वरना ऐसा शुभ कर्म और पूर्ण रूहानी महापुरुषों के दर्शन दुर्लभ हैं। परम पिताजी फरमाने लगे, बेटा वहां पर सभी डॉक्टर साहिबान और नर्सें अंग्रेजी में बात करते थे, उन्हें पंजाबी की तो बिल्कुल समझ ही नहीं पड़ती थी। फिर कुछ सेवादार बताने लगे कि अस्पताल की नर्सें, डॉक्टर और मरीज कहने लगे कि आज चौदह नंबर वार्ड तो बिल्कुल सूना और उदास हो गया है। वे सभी कह रहे थे आप कुछ दिन और ठहरो फिर चले जाना। उन सभी लोगों ने परमपिताजी से नामदान भी नहीं लिया था। उन्हें शहंशाह जी ने इतना प्रेम दिया कि वे कहते सुने गए, चौदह नंबर वार्ड वाले महात्मा जी, गुरुजी अस्पताल की सारी रौनक जो उनके यहाँ आने से आई थी अपने साथ ही ले गए। वे रूहें पता नहीं कब से अपने मालिक से बिछुड़ी हुई थी, उनको अपने साथ मिलाने के लिए मालिक सतगुरु जी को कोई बहाना तो बनाना था। जिस तरह एक कवाली में आता है, सतगुरु प्यारा आया विछड़े मेलन नू, जी रूहां मेलन नू। परम पिताजी ने साध संगत को इस प्रकार के वचन सुनाकर बहुत खुशी दी तथा सभी सद्ब्रह्मचारियों का दर्शन मिला हो गया है। पहले बीबियां यानी सेवादार बहनें चलें। सभी बीबियां आज्ञा पाकर खड़ी हो गई और बाहर लाइन बना ली। परम पिताजी अपनी प्यारी साध संगत को आज्ञा देकर धीरे धीरे अपनी पावन दृष्टि साध संगत पर डालते हुए ऊपर तेरावास में चले गए। उस दिन दरबार का कण कण खुशी से चहक रहा था। अनामी तेरावास जो बाईस दिनों से उदास प्रतीत हो रहा था, उसमें खुशी का नज़ारा प्रतीत होने लगा, क्योंकि तेरावास के ऊपर वाली लाइट भी जगमगाने लगी। लाल व हरी बत्ती ने सारी साध संगत के दिलों को सहारा प्रदान किया, क्योंकि शहंशाहों के शहंशाह परम पिताजी दरबार में विराजमान थे। दरबार में चारों तरफ खुशियों का आलम छाया हुआ था। जिस किसी के चेहरे की तरफ देखते ऐसे लग रहा था मानो बागों में बाहर आने से सभी पक्षी चहचहाने लगते हैं, इसी प्रकार सभी प्रसन्न थे। नौ मार्च का शुभ दिन सभी के लिए बहुत भाग्यशाली रहा, जिसने कि पूज्य गुरु जी के पवित्र दर्शन करवाकर नया जीवन प्रदान किया। नौ मार्च की उस सारी रात सद्ब्रह्मचारियों ने पूरी खुशियां और जश्न मनाए।